Rajasthan में गहलोत वर्सेस modi में कौन जीतेगा? वरिष्ठ पत्रकार ajit anjum का आकलन क्या कहता है? 74.13%। Rajasthan में इतनी बम्पर वोटिंग आखिर किस ओर इशारा करती है? पूरा चुनाव जिस तरह आखिर में आते आते गहलोत वर्सेस modi के बीच सिमटा, उसमें कई पत्रकारों ने अपना अपना आकलन रखा। वरिष्ठ पत्रकार ajit anjum, जिन्होंने अपने YouTube channel में Rajasthan चुनाव कवर किया, उन्होंने Rajasthan चुनाव में वोटिंग के बाद अपना आकलन सामने रखते हुए कहा, हार जीत का फैसला तो 3 दिसंबर को हो जाएगा, लेकिन modi की सेना का सामना गहलोत की योजनाओं ने पूरी ताकत के साथ किया। हिंदुत्व और ध्रुवीकरण का रसायन लेकर पूरे Rajasthan में डटी BJP के सामने गहलोत की योजनाएं मजबूती के साथ खड़ी दिखी। Rajasthan के तमाम इलाकों में गहलोत की चिरंजीवी योजना का जिक्र करने वाले लोग मिले। गहलोत ने रिवाज बदलने की बिसात बिछाने के लिए आखिरी 6 महीने में पूरा जोर लगाया। modi और उनकी मशीनरी ने चुनाव का रुख अपनी तरफ मोड़ने के लिए आखिरी दौर में कन्हैया लाल के नाम का भरपूर इस्तेमाल किया। अधूरी जानकारी और अफवाह का मिश्रण बनाकर लाखों लोगों तक पहुंचाने में पूरी ताकत झोंक दी। विकास और बाकी जरूरी मुद्दे छोड़कर कन्हैया लाल और सनातन खतरे में है जैसे नैरेटिव को मुख्य मुद्दा बनाने की कवायद भी खूब हुई। modi ने गुर्जर वोटों को अपनी तरफ खींचने के लिए पायलट के कंधों पर अपनी बंदूक रखने की कोशिश की। BJP ने गहलोत को घेरने के लिए उनकी योजनाओं का तोड़ खोजा। सस्ते सिलेंडर से लेकर किसानों की सम्मान राशि दुगनी करने की बात की। इन सब के बाद भी गहलोत की योजनाएं मजबूती से लड़ती दिखी हैं। पायलट फैक्टर ने गहलोत को बहुत नुकसान पहुंचाया है। BJP ने तुष्टिकरण का आरोप भी गहलोत पर चिपकाने की भरपूर कोशिश की है। बहुत हक BJP को इसमें कामयाबी भी मिली है। अब नतीजे का इंतजार है। आप पत्रकार ajit anjum के Rajasthan चुनाव के आकलन को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें।